Student welcome to out studying classes. अगर आप ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के छात्र एवं छात्राएं हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम LNMU BA part 2 sociology subsidiary का vvi objective question देखने वाले हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारतीय रेलवे द्वारा 60 वर्ष या उससे अधिक के बिंदुओं को रेल किराए में 25 परसेंटेज की छूट दी जाती है, यह कथन है, जिसका ऑप्शन ए है सत्य, बी है पश्चिम रेलवे के लिए असत्य, सी है असत्य, डी है केवल उत्तर रेलवे के लिए सत्य। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ए, सत्य। चलिए अब देख लेते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है। भारत के किस वर्ग की औसत जीवन अवधि सबसे अधिक है, जिसका ऑप्शन ए है व्यावसायिक वर्ग, बी है पूंजीपति वर्ग, सी है ग्रामीण, डी है कारीगर वर्ग। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ए, व्यावसायिक वर्ग। चलिए अब देख लेते हैं थर्ड नंबर का क्वेश्चन क्या है। तो देखिए थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, भारत के सभी डाकघरों में वर्ष से वरिष्ठ नागरिक बचत योजना आरंभ करके वृद्ध लोगों को अधिक ब्याज की सुविधा दी गई, जिसका ऑप्शन ए है 2005, बी है 2004, सी है 2003, डी है 2002। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा बी, 2004। चलिए देख लेते हैं फोर नंबर का क्वेश्चन क्या है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा वर्ष की विरोधी लोगों को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया, जिसका ऑप्शन ए है उन्नीस सौ संतानवे में, बी है उन्नीस सौ पंचानवे में, सी है उन्नीस सौ बिरानवे में, डी है उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा सी, उन्नीस सौ बिरानवे में। चलिए अब देख लेते हैं फाइव का क्वेश्चन क्या है। तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है, जिसका ऑप्शन ए है श्रमिक वर्गों में मनोवैज्ञानिक और सुरक्षा बुजुर्ग लोगों की मुख्य समस्या। ऑप्शन बी है वैधिक वर्गों के बुजुर्ग आर्थिक सुरक्षा और सुरक्षा से सबसे अधिक पीड़ित। सी है गांव गांव में बुजुर्ग लोग अकेलेपन से पीड़ित हैं। डी है परिस्थिति और भूमिका सभी संघर्ष वर्गों में बुजुर्गों का एक प्रमुख समस्या है। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फाइव का वो होगा डी, परिस्थिति और भूमिका का संघर्ष सभी बुजुर्गों के बुजुर्गों का एक प्रमुख समस्या है। चलिए अब देख लेते हैं सिक्स का क्वेश्चन क्या है। सरकारी आकलन के अनुसार आज भारत में साठ वर्ष से अधिक आयु के लोग की संख्या है, जिसका ऑप्शन ए है लगभग नौ करोड़, नौ करोड़, बी है लगभग आठ करोड़, सी है लगभग एक गाढ़ा करोड़, डी है लगभग फाइव करोड़। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ए, लगभग नौ करोड़। चलिए अब देख लेते हैं सेवन का क्वेश्चन क्या है।
रंपागंट भारतीय सामाजिक संरचना में से किस व्यवस्था के द्वारा वृद्ध लोगों को सामाजिक सुरक्षा दी गई? जिसका ऑप्शन ए है पंचायती व्यवस्था, बी है संयुक्त परिवार व्यवस्था, सी है आश्रम व्यवस्था, डी है वर्ण व्यवस्था। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सेवन का वो होगा बी, संयुक्त परिवार व्यवस्था। चलिए अब देख लेते हैं एट का क्वेश्चन क्या है। जिस कार्यक्रम के द्वारा भारत में वीर की से वीरों की सहायता करने वाला एक सिख संगठनों को सरकार द्वारा आर्थिक सहायता दी जाती है उसका नाम है। जिसका ऑप्शन ए है वृद्ध लोगों की संभावित कार्यक्रम, बी है वृद्ध लोगों को अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम, सी है वृद्ध लोगों का कल्याण कार्यक्रम, डी है वृद्ध लोगों की संरक्षण कार्यक्रम। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एट का वो होगा ए, वृद्ध लोगों की संभावित कार्यक्रम। चलिए अब देख लेते हैं नाइन का क्वेश्चन क्या है। तो देखिए नाइन का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा वृद्ध लोगों में अकेलापन का समस्या का कारण है? जिसका ऑप्शन ए है सामाजिक गतिशीलता, बी है केंद्र परिवार में विधि, सी है आधुनिकीकरण, डी है सांस्कृतिकरण। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नाइन का वो होगा बी, केंद्रक परिवार में विधि। चलिए अब देख लेते हैं टेन का क्वेश्चन क्या है, जो कि हमारा इस वीडियो में लास्ट क्वेश्चन है। चलिए देख लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। जिसका ऑप्शन ए है अनेक राज्यों में वृद्धावस्था पेंशन योजना लागू की गई, बी है बैंक द्वारा साठ वर्षों से, सी है अधिक लोगों को आर्थिक ब्याज दिया जाता है, डी है गांव के बेसहारा वृद्ध जनों के लिए अन्नपूर्णा योजना लागू की गई। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, डी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो होगा सॉरी टेन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो होगा सी, अधिक लोगों को अधिक ब्याज दिया जाता है। चलिए अब देख लेते हैं। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, इससे आगे का क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो डालूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन था वो बहुत ही आप लोगों के लिए बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आप लोगों को याद रहना चाहिए और इससे आगे का क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.